दोस्तों, Income tax return फाइल करने का समय आ गया है। इसकी लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट जुलाई है। आपको थर्टी फर्स्ट जुलाई से पहले पहले अपना Income tax return फाइल कर देना है। कुछ लोग Income tax फाइल करते समय सीए की मदद लेते हैं, कुछ लोग किसी एजेंसी की मदद लेते हैं। आप वो भी कर सकते हैं, उसमें कुछ गलत नहीं है। अगर आप एक Salaried एम्प्लॉय हैं तो आपकी जो सैलरी Income tax डिडक्ट होने के बाद ही मिलती है। ऐसे में आपका जो Income tax filing का प्रोसेस है वो बहुत ही आसान होने वाला है। आप डायरेक्टली Income tax की वेबसाइट पर जाके अपना Income tax फाइल कर सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस एक्सप्लेन करके बताने वाला हूं कि आप अपना ITR खुद से फाइल कैसे करें। इसमें मात्र आपको 15 मिनट का समय लगने वाला है। आप अपना ITR खुद से फाइल कर सकते हैं। मैं आपको पूरा step by step process explain करके बताने वाला हूं, तो जुड़े रहिए आप हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। तो हमें Income tax return फाइल करने के लिए हमें Income tax की ऑफिशियल वेबसाइट incometax.gov.in पे जाना होगा। इस साइट पे हमें क्लिक करना होगा। ये साइट का लिंक हम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन ITR फाइल करने से पहले हमें सबसे पहले ये जान लेना आवश्यक है कि हमारे लिए कौन सा फॉर्म अप्लीकेबल है, और वो जान लेना बहुत जरूरी है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे हम individual return form applicable to me, इस पे क्लिक करना है। इसका इंटरफेस कुछ ऐसा दिखेगा आपको। यहाँ पे आपको सारे फॉर्म्स मिल जाएंगे, उनका डिटेल डिस्क्रिप्शन भी मिल जाएगा। तो हम यहाँ से समझ लेते हैं कि हमारे लिए कौन सा फॉर्म अप्लीकेबल है, कि हमारे लिए ITR 1 अप्लीकेबल है, कि ITR 2 अप्लीकेबल है, कि ITR 3 अप्लीकेबल है या 4 अप्लीकेबल है। अब हम यहाँ पे समझ लेते हैं कि हमें किस किस केस में ITR 1 अप्लीकेबल होता है। तो अगर आप Salaried हैं या आपकी कोई पेंशन आती है तो आपको ITR 1 फाइल करना है। अगर आपकी वन हाउस प्रॉपर्टी से कोई इनकम होती है, जैसे आपने एक मकान रेंट पे दे रखा है उससे कोई इनकम आती है तो भी आप ITR 1 फाइल करेंगे। आपका कोई अदर सोर्स ऑफ इनकम है जैसे interest, family, pension, dividend etcetera, तो भी आप ITR 1 फाइल करेंगे। अगर आपकी एग्रीकल्चर इनकम अप टू 5000 है तो भी आप ITR 1 फाइल करेंगे। इसके अलावा भी कुछ कंडीशन ऐसा है कि कब कब आप ITR 1 यूज नहीं कर सकते। जैसे आप किसी कंपनी के डायरेक्टर हैं तो आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते। अगर आपने किसी अनलिस्टेड कंपनी में इक्विटी शेयर या ऐसा कुछ परचेज कर रखा है जिसकी शेयर मार्केट में लिस्टिंग नहीं है उस कंपनी की, तो भी आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते। नेक्स्ट ऑप्शन है has any asset located outside the India. अगर आपका कोई एसेट आउटसाइड इंडिया है तो भी आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते। Has signing authority in any account located outside India. अगर आपका कोई बैंक खाता देश के बाहर है, इंडिया के बाहर है, तो भी आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते। Has income from any source outside India. अगर आपका अपने कंट्री या इंडिया से बाहर कोई इनकम का सोर्स है, in that case also you can not fill ITR 1। Next option आता है is a person case tax has been detected under 194N। 194N क्या होता है, ये आपने किसी फाइनेंशियल ईयर में ह्यूज कैश विड्रॉ किया हुआ है, जैसे 1 करोड़ एंड अबव, तो उस केस में भी आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है कि अगर आपका कोई ई शॉप डिफर हुआ है तो उस केस में भी आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते हैं। और लास्ट है कि अगर इनकेस आपने कोई कैरी फॉरवर्ड किया है अपना लॉस, तो भी आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते हैं। उस केस में आपको डिफरेंट फॉर्म का ऑप्शन एक्सप्लोर करना पड़ेगा। ITR 2 आप कब भर सकते हैं? जब आपकी कोई इनकम आपके कैपिटल गेन से हुई है, चाहे वो प्रॉपर्टी से हुई हो अथवा शेयर मार्केट के ट्रांजैक्शन से हुई हो अथवा म्यूचुअल फंड के ट्रांजैक्शन से हुई हो अथवा more than one house property rental income हो, उस केस में भी आपको ITR 2 फिल करना है। और अगर आप किसी कंपनी में डायरेक्टर हैं तो भी आपको ITR 2 फाइल करना है। ITR 3 आप तब यूज करते हैं जब आपकी कोई बिजनेस इनकम हो अथवा कोई प्रोफेशनल इनकम हो, उस केस में आप ITR 3 यूज करते हैं। ITR 4 कब यूज करते हैं? ITR 4 भी बिजनेस या प्रोफेशनल के लिए होती है, लेकिन ये उसी का सिंप्लीफाइड वर्जन है। तो इस तरीके से हमें पहले समझ लेना है कि हमें कौन सा ITR फॉर्म हमारे लिए एप्लीकेबल है। यहाँ पे कई बार लोग गलत फॉर्म सेलेक्ट कर लेते हैं, जिससे कि उनका पूरा का पूरा रिटर्न जो है वो गलत हो जाता है और उनको दोबारा से फाइल करना पड़ता है, वो भी पेनल्टी देने के बाद। तो अब हमें Income tax return फाइल करने के लिए हमें तीन चीजों की आवश्यकता होती है, जिसमें पहला है Form 16। Form 16 क्या है? ये आपको जो है आपके एम्प्लॉय से मिल जाएगा, जिसमें आपकी पूरी डिटेल्स मिलती है कि आपकी कितनी इनकम है और कहां कहां आपने इन्वेस्ट कर रखा है और कितना आपका टैक्सेबल इनकम बना और कितना tax आपका काटा गया, पूरा डिटेल होता है इसमें Form 16 में। दूसरा रिक्वायरमेंट आता है फॉर्म 26 AS। इसमें क्या होता है, इसमें आपका पूरा टीडीएस डिटेल होता है कि आपका कितना tax डिटेक्टेड हुआ है एट सोर्स। तो आपको Form 26 AS कहां से मिलेगा? आपको इसमें e filing में जाना है, Income tax return में जाना है, व्यू Form 26 AS इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको कंफर्म करना है, यहाँ पे आपको कंसेंट देना है और प्रोसीड करना है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है क्लिक व्यू tax क्रेडिट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आपका Form 26 विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करना है, अभी आपका 23-24 है, और व्यू एज HTML करना है, व्यू और डाउनलोड। तो यहाँ से आपका ये फॉर्म पूरा खुल जाता है। आपको इसमें एक्सपोर्ट एज ए पीडीएफ कर लेना है। आपका फॉर्म जो है फॉर्म 26 AS ये डाउनलोड हो चुका है। आपको इसको सेव करके रख लेना है, और क्योंकि इसके डिटेल आपको मैच कराने पड़ेंगे तो आपको इसको सेव करके रख लेना है। लास्ट रिक्वायरमेंट आती है वो AIS की आती है। AIS मतलब एनुअल इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट। ये आपको कहां से मिलता है? ये आपको यहां से मिल जाएगा। आपको इस पे क्लिक करना है, प्रोसीड करना है। यहाँ पे आपको डाउनलोड AIS आपको सेलेक्ट कर लेना है, लेकिन आपका AIS पासवर्ड प्रोटेक्टेड रहेगा और इसका पासवर्ड यहाँ पे नीचे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, आप उसको देख के इसको ओपन कर सकते हैं। तो अब आपके पास तीनों चीजें हो गई, एक Form 16 हो गया, दूसरा फॉर्म 26 AS हो गया, तीसरा AIS हो गया।
तो हमें अपना ITR फाइल करने के लिए Income tax की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेनी है। इसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसको वहां से एक्सेस कर सकते हैं। साइट खोलने के बाद आपको टॉप राइट कॉर्नर में लॉगिन या रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप पहली बार Income tax return फाइल कर रहे हैं तो आपको खुद को रजिस्टर करना होगा। वहां पे आप अपना पैन नंबर डाल के खुद को रजिस्टर कर सकते हैं और पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बहुत ही आसान है और अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर किया हुआ है तो आप इसमें डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं।
आप अपने पैन नंबर और पासवर्ड डाल के आप अपने डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। सो मैंने अपना पैन और पासवर्ड से लॉगिन कर लिया है। यहाँ पे आप अपनी पर्सनल डिटेल चेक कर सकते हैं। अगर आपको कुछ अपडेट करना है तो यहाँ अपडेट पे क्लिक करके अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि आपको कॉन्टैक्ट डिटेल अपडेट करनी है अथवा बैंक डिटेल अपडेट करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। मेरे केस में सारी चीज़ें ठीक हैं तो फिर हम यहाँ से फाइल नाउ में जा सकते हैं जो आपको राइट साइड में दिख रहा है। यहाँ पे आपको सबसे पहले असेसमेंट ईयर चेक कर लेना है, उसके बाद फाइल नाउ पे क्लिक करना है। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है उसमें आपको सिलेक्ट असेसमेंट ईयर का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे आपको अपना करंट ईयर ऑफ असेसमेंट ही सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है मोड ऑफ फाइलिंग, तो हमें ऑनलाइन सेलेक्ट करना है क्योंकि ऑफलाइन में आपको यहाँ से हम डाउनलोड करके उसमें पूरा डिटेल फिल करके आपको दोबारा से अपलोड करना होता है, फिर सबमिट करना होता है। तो उससे बेटर तरीका ये है कि हम यहाँ पे ऑनलाइन मोड सेलेक्ट करें, क्योंकि आप इसमें वेबसाइट पर ही आप अपनी सारी इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं और यही एक रिकमेंडेड मेथड भी है, तो हम इसी को चूज कर लेते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हमने आपको फॉर्म 26 AS और AIS डाउनलोड करना पहले ही बता दिया है। वो फॉर्म आपके पास अवेलेबल होना चाहिए क्योंकि आपको रिटर्न फाइल करते समय उन दोनों फॉर्म से आपको डिटेल जो है वो मैच करानी होंगी। अब हम वापस पोर्टल पे आ गए हैं और अपना प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो अब आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आता है कि कौन सा फॉर्म सेलेक्ट करना चाहिए, आपके लिए कौन सा फॉर्म अप्लीकेबल होगा उसका डिटेल हमने वीडियो के शुरुआत में ही आपको बता दिया है कि आपके लिए कौन सा फॉर्म अप्लीकेबल होगा। मेरे केस में ITR 1 अप्लीकेबल है तो हम ITR 1 सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमारा रिटर्न तीन फेजेज में फाइल होगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन सेलेक्ट करने के मिल जाते हैं, जिसमें पहला ऑप्शन है जो आपकी टैक्सेबल इनकम है वो आपके बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा है, तो हमारे केस में डेफिनेटली यही एप्लीकेबल है, तो हम इसी को सिलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको पांच सेक्शन मिलते हैं, जिसमें आपको पांचों सेक्शन को बारी-बारी से स्टेप बाय स्टेप कंफर्म करना होगा। पहले सेक्शन में आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन कंफर्म करनी है, तो हम यहाँ पे इस पे क्लिक कर लेते हैं। इसमें आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स चेक कर लेनी है। मेरे केस में सारी डिटेल ठीक है, अदरवाइज आप यहाँ जाके एडिट कर सकते हैं। उसके बाद हम नीचे की तरफ अगर आते हैं तो आपको नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट सेलेक्ट करना है। इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन मिल रहे हैं, जैसे कि अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं या पब्लिक सेक्टर में जॉब करते हैं तो आपको अप्रोप्रिएट सेलेक्ट कर लेना होगा। इनकेस आप अगर किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हैं तो आपको अदर सेलेक्ट कर लेना होता है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। अगर आप न्यू टैक्स रिजिम चाहते हैं तो यस सेलेक्ट कर रहे हैं अथवा नो सेलेक्ट कर रहे हैं। हमारे केस में मैं ओल्ड टैक्स रिजिम सेलेक्ट कर लेता हूं क्योंकि हमने ओल्ड को ही हमें बेनिफिशियल लग रहा है, तो हम ओल्ड टैक्स रिजिम को सेलेक्ट कर लेते हैं। नीचे आके आपको अपनी बैंक डिटेल डालनी है।
तो यहाँ पे आपके जितने बैंक अकाउंट हैं सबको ऐड कर लेना है और आपको एक मेन अकाउंट भी सिलेक्ट कर लेना है, जिससे कि बाई चांस अगर आपको कोई भी टैक्स रिफंड आता है तो वो इसी अकाउंट में आएगा। हमारे केस में एक ही बैंक अकाउंट है तो हम उसी को रहने देते हैं और कंफर्म पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमने पहला स्टेप जो है वो कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे आपको ग्रीन टिक और कंफर्म लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन वाला सेक्शन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है ग्रॉस टोटल इनकम। अब हमें यहाँ पे अपनी ग्रॉस टोटल इनकम को सिलेक्ट कर लेनी है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो विंडो खुलेगा यहाँ पे आप जो भी एग्जाम्पशन लेना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस मिल रहे हैं। तो पहला ऑप्शन है कि अगर आपके कोई एक्सपेंडिचर है टूर एंड ट्रेवल के तो आपको यस सेलेक्ट करना है, अदरवाइज नो सेलेक्ट करना है। मेरे केस में ये नो है तो मैं इसमें नो सेलेक्ट करता हूँ। नेक्स्ट ऑप्शन आता है कि special compensatory allowance, children allowance, हमारे केस में नो है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है special compensatory allowance, children allowance, हमारे केस में नो है तो हम इसको नो सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आता है अगर आप house rent allowance HRA claim करना चाहते हैं तो यस करें, अगर नहीं तो नो सेलेक्ट करें। इनफैक्ट एचआरए को हम Form 16 में जाके भी कंफर्म कर सकते हैं कि हमारा एचआरए हमने कितना क्लेम किया हुआ। मेरे केस में आप देख रहे हैं कि हमने एचआरए जीरो है तो हमें यहाँ पे कोई भी एचआरए क्लेम नहीं करना है, हम इसमें नो कर देते हैं और वापस फॉर्म पे चलते हैं। यहाँ पे आपको टाइप ऑफ हाउस प्रॉपर्टी आपको सेलेक्ट कर लेनी है, जैसे कि लेट आउट प्रॉपर्टी से एक रेंटल इनकम अगर आती है, जैसे मेरे केस में अगर रेंटल इनकम 90,000 आती है तो हम यहाँ पे 90,000 डालेंगे। यहाँ पे income tax department 30% maintenance के नाम पे आपको छूट दे देता है बाय डिफॉल्ट, तो ये इनकम हमको नीचे जाके ऐड कर लेनी है। लिए हम और नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आ जाते हैं। इनकम फ्रॉम अदर सोर्स, जैसे कि income from deposit, fix deposit या इंटरेस्ट जो भी आपको मिला है एक साल में वो यहाँ पे आपको डाल लेना है। मेरे केस में ये 31,496 आप में इंटरेस्ट फ्रॉम सेविंग बैंक्स मिला है तो वो हम इसमें डाल लेते हैं। तो टोटल जो इंटरेस्ट हमारा बन गया है वो 33,176 बन गया है। तो चलिए हम स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आ जाते हैं। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमारा सेकंड स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे ग्रीन टिक और कंप्लीट आ चुका है। अब हम थर्ड स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। थर्ड स्टेप आता है टोटल डिडक्शन, कि आपने कौन-कौन से डिडक्शन क्लेम कर रखे हैं, इस पे आपको क्लिक करना है और जो भी हमने डिडक्शन क्लेम कर रखे हैं उसका डिटेल हमें स्टेप बाय स्टेप भरना है। अगर आपने कोई डोनेशन दिया है तो आपको यस सेलेक्ट करना है, नहीं तो नो सेलेक्ट करना है। मेरे केस में नो है तो मैं यहाँ पे नो सेलेक्ट करता हूँ। सेकेंड ऑप्शन आता है जैसे साइंटिफिक रिसर्च और रूरल डेवलपमेंट, हमारे लिए नो है तो हम इसमें नो सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आता है 80GG, हमारे केस में ये भी नो है तो हम इसमें नो सेलेक्ट करेंगे। इनफैक्ट 80GG तब अप्लीकेबल होता है कि जब आपको आपकी कंपनी से एचआरए का डिडक्शन नहीं मिला हुआ है और आप रेंट भर रहे हैं तो आप 80GG में जाके इसको क्लेम कर सकते हैं।
नेक्स्ट ऑप्शन आता है डिडक्शन का 80C। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है क्योंकि आप इसके अंतर्गत जितनी भी आपकी सेविंग्स हैं, चाहे आप प्रोविडेंट फंड में करते हैं, पीपीएफ में करते हैं, एलआईसी में करते हैं, सुकन्या समृद्धि योजना में करते हैं, जितना भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं वो सारा का सारा इसी 80C में आता है और इसकी मैक्सिमम लिमिट डेढ़ लाख रुपए तक है। आप इसमें डेढ़ लाख रुपए तक क्लेम कर सकते हैं। तो आपको वो सारा डिटेल आपको इसमें डाल लेना है। फिर आता है 80CCD, ये हमारे लिए नो है। उसके बाद आता है सेक्शन 80D, ये हमारा हेल्थ एक्सपेंडिचर वाला कॉलम है। इसमें आप मेडिकल इंश्योरेंस, पॉलिसी प्रीमियम ये सब आप डाल सकते हैं। इसके अलावा आपने अगर हायर एजुकेशन लोन ले रखा है तो उसका इंटरेस्ट भी आप क्लेम कर सकते हैं। उसके बाद हमारा सेक्शन आता है 80TTB। 80TTB क्या होता है कि जो आपको बैंक से इंटरेस्ट मिला है वो आपको 80TTB में डालना होता है कि आपको कितना इंटरेस्ट मिला है वो आपको 80TTB में आपको पूरा डिक्लेरेशन देना होता है। उसके बाद आपको बहुत सारे इसमें क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपको वन बाय वन करके आंसर करने हैं और उनकी वैल्यूज अगर फिल करनी है अगर आप उसको क्लेम करते हैं तो जाते हैं। आप अप्लीकेबल डिडक्शंस इसमें फिल कर सकते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको प्रीवियस विंडो में जो भी आपने एस किया है, मतलब आपने जो भी प्रीवियस विंडो में क्लेम किया है उसका डिटेल आपको यहाँ पे ऐड करना है। जैसे हमने फर्स्ट ऑप्शन में 80D हेल्थ एक्सपेंडिचर, तो हमने 80D में इंफॉर्मेशन ऐड की थी, उसको एस किया था, तो वो हमको यहाँ पे ऐड कर लेना है। जैसे आप हेल्थ एक्सपेंडिचर ऐड करने जाएंगे तो आपको यहाँ से पूछ रहा है कि क्या आपके आपकी फैमिली में कोई सीनियर सिटीजन है, तो यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। और जो भी अमाउंट हमने मेडिकल एक्सपेंडिचर पे खर्च किया है, चाहे हमने मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी ले रखी है अथवा जो भी, चाहे उसके प्री, चाहे प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप करा रखा है, तो वो सारे खर्चे हमें इसमें डाल देना है। हमारी 80D की इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो चुकी है। अब हम 80TTB की इन्फॉर्मेशन भी उसी तरीके से एडिट करनी है। अगर कोई डिफरेंस आता है तो इसको सेव कर लेना है और कंफर्म करना है। अब हमारा तीन सेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। टैक्स पेड पे क्लिक करना है। इसमें आपका जितना टीडीएस कटा हुआ है इसमें रिफ्लेक्ट हो जाएगा। ये आपको भी चेक कर लेना है। ये मेरे केस में मैंने ऑलरेडी चेक कर लिया है तो मैं इसको कंफर्म करता हूँ। अब हमारे चार सेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट आता है टोटल टैक्स लायबिलिटी। यहाँ पे आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन दोबारा से एक बार चेक कर सकते हैं। हमारे केस में डिटेल पूरी तरीके से सही है, हम इसको कंफर्म करेंगे। और इसी तरीके से हमारे ये पांचों सेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि टैक्स पेड और टैक्स लायबिलिटी में थोड़ा डिफरेंस आ रहा है, तो इसका मतलब है आपको थोड़ा सा एक रिफंड आने वाला है। बहुत कम अमाउंट है लेकिन रिफंड आने वाला है, तो आप उसको देख पा रहे हैं यहाँ पे। जैसे आपको यहाँ पे दिखा रहा है कि you are eligible for refund of rupees thirty, बहुत छोटा सा अमाउंट है लेकिन आपको रिफंड आएगा। नीचे प्रीव्यू रिटर्न पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपने जो भी इंफॉर्मेशन फाइल की है उसको रिव्यू कर सकते हैं। उसके बाद प्रोसीड टू वैलिडेशन पे क्लिक करना है। वैलिडेशन सक्सेसफुली हमारे केस में हो चुका है। अगर आपके केस में कोई एरर आता है तो यहाँ पे वो एरर बता देगा। आपको उसी सेक्शन में जाके एरर को रेक्टिफाई करना है और फिर से वैलिडेट करना है। उसके बाद आता है प्रोसीड टू वेरिफिकेशन।
यहाँ पे आपको वेरिफिकेशन के तीन ऑप्शन मिलते हैं। पहला ई वेरीफाई नाउ, इसमें आप अपने आधार ओटीपी से वेरीफाई कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आता है वेरीफाई लेटर, तीसरा ऑप्शन आता है वेरीफाई वाया टीटीआरवी। इसमें से जो सबसे अच्छा तरीका होता है वो ई वेरीफाई नाउ का होता है। इसको कंफर्म करना है। यहाँ पे आप ओटीपी का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं और आपका मोबाइल नंबर जो आपके आधार से लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डाल को आपको वैलिडेट करना है। तो हमारा step by step procedure for ITR filing यहाँ पे कंप्लीट होता है।
उम्मीद है दोस्तों आज जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है, इसके अलावा आपको ITR फाइल करने के लिए कोई और वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में। नमस्कार, जय हिंद।